नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपको आपके अपनी चैनल अंजली न्यूस कौन में मैं हूँ आपकी वही अंजली बहुत वक्त लगा हमें आप तक आने में बहुत फर्यार की खुदा से आपको पाने में कभी तुम ये दिल तोड़ कर मत जाना हमनी उम्रे लगा दी आप जैसा सरब बारे में जी आपने सही सुना हम आज के डेली राश्टिफल की बात कर रहे हैं आज के दिन जनका बज़े हैं या फर मारे जनवर्सरी हैं उनको मेरी और से ठेर सारी गुड़ विशिस हो तो चलिए स्टार्ट करते हैं कल का इंतिजार मत करो क्योंकि कल तुम्हारा इंतिजार नहीं करता इसलिए कल हमेशा कल आता है अगर आपको खुद पर भरोसा है तो आप जिसे चाहते हो उसे हासल करके रहोगे कमजोर लोग ठोकर खाकर बिकर जाते हैं लेकिन कोशिश करने वाले ठोकर खाकर एक इतिहास रचते हैं फैसला आपके हाथ में है कि आपको क्या करना है रिस्क लेना सीखो जीत गए तो खुश हो जाओगे अगर आप हार गए तो आपको सीखने को मिलेगा अकाश तब रोशन होता है जब वे आप की तरह जलता है इसी तरह जितना अधिक आप अपने आपको रगड़ते हैं उतना ही आप अधिक चमकेंगे अधूरा घ्यान कभी मतलो क्योंकि अधूरा घ्यान आधे जल से भरे घड़े की तरह होता है काम आता नहीं मगर छलकता बहुत है भलाए कर दे रहिए एक बहते पाने की तरह क्योंकि बुराई एक कच्री की तरह होती है जो अपने आप की नारे आ जाती है गलते आपके प्रयास की निशानी होती है जबकि सफलता आपकी निशानी होती है जीतने के लिए खुद में होसला होना चाहिए क्योंकि हारने के लिए बस एक डर ही काफी है भेड में गलत रहा पर चलने से अच्छा है कि अकेले खुद का रहा निश्चे करो वैसे भी शीर हमेशा अकेला ही चलता है हार क्या है? मन के अंदर ठान लेना मुझसे नहीं होगा ये हार है हमेशा कुछ नया करने से डरना ये हार है मुझसे नहीं होगा ये कहना हार है तुम करो मैं बाहर में करूँगा ये हार है जीत क्या है? कभी भी कुछ करने से नहीं डरना ये जीत है मैं करूँगा चाहे जो कुछ हो ये जीद है वक्त को मौका मत दो कि वो तुम्हारी जिद बदल दे बलकि तुम जिद पेड़े रहो कि जिद तुम्हारा वक्त बदल दे सबसे पहले मैं आपको पता दूँ कि अज़ाब के लिए जो है भागेशारी रंग जो बन रहा है वो औरंज रहेगा और जो लकी जो नंबर है वो आज के लिए नंबर 9 बन रहा है यानकी 9 सितारे आपके बार में कहते हैं कि परिवार में किसी शुब कारे की शुरुआत आज हो सकती है आज एकारे की शुरुवात करते समय आपको पैसों की चिंता थोड़ी सता सकते हैं लेकिन आपकी अपिक्षा अनुसार पैसा उपलब्द भी हो जाएगा आज आपको अपने इश्चिदेव की पूजा करने चाहिए कोई भी काम शुरू करने से पहले उसमें बरकत ही होगी कोई कवी बेशी से नहीं आएगी मिले हुए पैसों को आज आपको संभाल कर रखना है और अगर आप खर्च कर रहे हैं तो प्लेज आपको अपने बज़र की और जारा ध्यान देना होगा तब ही खर्चा कीजिएगा वरना आप पर लोल लेनी की जरूरत पर सकती हैं आपको तो ऐसे दिक्कत ना आए इसलिए आपको उचित चीज़ें खरीनी चाहिए जितने की जादा इंपॉदन है साथ में जिनका नकली गहनों का कारोबार है यानि कि जो आटिविशल जुलरी को सेल पर चेस करते हैं उनके लिए आज काफी फायदे भरा दिन रह सकता है काफी आपकी सेल हो सकती है आज आप रोज मर्रा की जिन्दगी से हट कर कुछ नया करने की कोशिश करेंगे तो स्पेशली आप परसनली कुछ अपने लिए करेंगे इसे आपकी मांसिक और शरीट थकान भी दूर होते नजर आएगे और हाँ एक नई उड़्जा का प्रभाव भी अपने अंतर आप महसूस कर पाएंगे पानायनसे रिलेटिर इंपॉर्टेंट फैसा लेने के लिए आज का दिन बहुत ही बढ़िया कहा जा सकता है लेकिन हाँ कोई भी कारे करने से पहने उसके सभी पहलों पर भी आपको ज़ादा सोच विचार कर लेना चाहिए ये समय धन से रिलेटिर कुछ नुकसान होने की सितियां भी बन रही है तो आपको गौर फर्माना होगा कि किस चीज से आपको नुकसान हो रहा है दोस्तों के साथ फिजुल घूमने फिटने में समय आपको स्पैंटे नहीं करना चाहिए सबसे पहले आपको जो प्रात्मिकता है वो अपने काम को देनी चाहिए घर परिवार को देनी चाहिए तबी आप कुछ एक्स्टा कीज़ेगा जो आप करना चाहते हैं वरना आपका जो दिन है वो थोड़ा गड़-बढ़ा सकता है काम से रिलेटिड आपको यात्रा का मौका मिल सकता है अपने काम को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए योजना सफल रहेगी नए कॉंटक्स से आपको काफी हद तक मदद मिल सकती है हाथ में लिया हुआ कारे आज ही कंप्लीट करने के कोशिश करने वरना आपके लिए बहुत इनुक्सान दायक भी हो सकता है अज आपको आपके क्षित्र में नाम और पैसा दोनों मिलना शुरू हो सकता है फिर भी समधान प्राप्त ना होना आपकी चिंता का करन भी बन सकता है इसे के साथ ही आज घर के नवीनी करन यानकी रेनोवेशन या सुधार जैसी योजनाव पर कारे करते समये आज आपको वासुशास्त्री त्यादी की सलह ज़रू लेनी चाहिए जो वासुशास्त्री के बारे में जानते हो इससे चोहें आपकी घर में नेगिटिविटी नहीं आएगी पॉस्टिव बढ़ती चली जाएगी साथ ही में हरे काम को करने से पहले बज़र का भी ध्यान रखना होगा प्रॉपटी या धन्स रिलेटिड लेन दिन के चक्कर में किसी नज़्दी के रिष्टिदार और भाई के साथ आज रिलेशन खराब होने की अशंग का नज़र आ रही है किसी के इमती वस्तु के ना मिलने से भी मन आपका बहुत ही परिशान रहेगा लेकिन किसी के उपर शक वगरा करके सबन्दों को प्लीज आप खराब मत कीजेगा वरना आने वाले समय में आपके लिए दिक्कत हो सकती है अब आप करते हैं और आगे बढ़ते हैं बिजनस और करेड के दरब तो बिजनस और करेड में आसे तारे कहते हैं कि आज कारिक्षित्र में जादा व्यस्तिता बनी रहेगी बीजी रहेंगे और्रस को समय पर पूरा करने से मार्कित में आपकी साख बनी रहेगी काफी अच्छी इमेज और मान समान बढ़ेगा लोग आपके बारे में आपकी कंपनी के बारे में चर्चा करेंगे आपके स्टोर की तारीफ करेंगे इस समय प्रती दवंतियों की गतिविधियों को नजर अंदाज ना करें नौगर बेशा लोगों को अधिकारियों का नकरात्म कर अवया भी परिशान कर सकता है लेकिन आपको जहें इस पर reply बिल्कुल भी नहीं देना है चुपचा बस आप अपना काम करते जाएं और अपना 100% दीजिए यकीन मानिये आपको बहुत युम्दा फायदा होगा थोड़ी और महनत लेकर आपको ये श्य हासिल हो सकता है इसलिए महनत करने से आपको जी नहीं चुराना या फिर डरे भी न आलत से बस दूरी बनाकर रखे जितना हो सके तब ये आप सकसेस हासिल कर सकते हैं रिस्क प्रविर्ति की कारों से आज आपको दूरी बनाकर रखनी होगी रिस्क मत रिजी का किसी की प्रकार का अगर आप किसी चीज में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आज आप ना करें specially share markets में तो भी मत कीजेगा present time में जैसा चल रहा है उसी पर अपना ध्यान फोकस करें उसे की recording काम करते रही कुछ भी आज special मत कीजेगा अगर आप करना चाहते हैं तो उसके बारे में आपको पूरी knowledge पहले होनी चाहिए अंजान लोगों के साथ किसी पी तरह का business करते समय पूरी तरह से चुकना रहीगा क्योंकि इस तरह के लापर वाही आज आपको ही नुकसान दायक बना सकती है आमदनी बढ़ाने के लिए career से related थोड़ी risk लेनी के जूरुद पर सकती है लेकिन अभी मत लीजेगा थोड़े दिन आप रूप जाएं फिर आप risk ले सकते हैं साधी में जिनका import export का काम है उनके लिए काफी अच्छा मुनाफ़ा देखने को मिल सकता है और जो लोग जिनका restaurant वगरा है hotel है उनको भी थोड़ा अच्छा मुनाफ़ा आज देखने को मिल सकता है पहले से आप better feel कर पाएंगे इस मामले में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के love life की और आज बति-पत्नी का आपस में जो प्रेम भाव है वो लगादार बना रहेगा विप्रीथ link के मित्रों से दूरी बना कर रखना आज ठीक रहेगा आपके लिए जहापर office में काम करते हैं तो विप्रीथ link को से दूरी बना कर रखिए वरना आप किसी जगड़े में फज सकते हैं आपके पार्टनर को दूर दृष्टी से सोच कर प्लानिंग्स बनाना वक्षू भी आता है इसलिए प्लानिंग्स बनाते समय उनकी सला ज़रूरी जिगा उनकी जुसला है वो आपके लिए काफी हद तक जो है फाइद में सावित भी हो सकती है आज थोड़ी और मेहनत लेकर आपको ये श्प्राप्त हो सकता है मान समान बड़ेगा इसलिए मेहनत करने से बिल्कुल भी आपको जी नहीं चुराना चाहिए रिलेशन्शिप में अगर है तो आपको काम की और जादा ध्यान देना होगा क्योंकि आज आप जारतर समी जो है अपने पार्टर के साथ बिताप आएंगे लेकिन इससे जहाँ आपका जो काम पीछे रह सकता है इसे लव लाइफ को ठीक बनाने के लिए आपको दोनों में बैलन्स बना कर रखना होगा लव लाइफ को अपनी जगा पर रखी करेर को अपनी जगा पर रखी साथ ही मियास सितारे ये भी कहते हैं आपके बारे में कि आज जुहें घर में वातावरन बहुत कुश्णमा भी रहेगा सही योग आपका काफी बढ़ता चला जाएगा घर की कामों में और घर परिवार की देख भाल में आप काफी अपना योगदान देते नजर आएंगे हब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की स्वास्ति की बारे में स्वास्ति आपकी बारे में कहता है कि आज गलत खान पान की वज़ज़ से पाचन क्रिया आपकी डिस्टर्ब हो सकती है बाहर की खाने पीने से प्रहेश करना होगा खास कर बच्चों का ध्यान रखेगा गले की खराश के लोगों को सता सकती है जारा मेहनत करने की वज़ा से सर्वाइकल और कंधों में भी दर्द आपका उठ सकता है कुछ exercise कीजी, आराम कीजी, आपको बहुत अच्छा result मिलेगा जोड़ों का दर्द भी करे लोगों को हो सकता है, especially बज़रुगों को तो उनका ख्याल रखना आपका फर्ज रहेगा आज के लिए तो चलिए बंद में बात कर लेते हैं आज के विशीश उपाई के बारे में तो विशीश उपाई में आज है आपके लिए कि आज आपको बच्चों में कुछ उपहार बाटने चाहिए जिसे बच्चों की खुशी आपको मिलेगी साथ में अगर आप घर में सफाई बगारा करते हैं जैसे आपका स्टोरूम है और आपने काफी देड़ से महां सफाई बगारा नहीं की थी तो आपको उस रूम को जरूर साफ करना चाहिए इससे जो है नेगेटिव बूर्जा दो रहती है और घर में जो है पॉस्टिव बूर्जा बढ़कर आ रहती है इसलिए आपको जो है हर महीने बड़की करना चाहिए स्टोरूम के सफाई तो दोस्तों अगर आपके वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा धन्यवाद